अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा होते ही लोगों में भगदड़ की स्थिति बन गई। काम के सिलसिले में अफगानिस्तान पहुंचे लोग किसी भी हालत में अपने मुल्क वापस जाना चाहते हैं। इसी क्रम में भारत ने अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से बाहर निकालना शुरू कर दिया है। मंगलवार सुबह भारतीय वायुसेना के विमान ने करीब एक सौ बीस भारतीयों के साथ काबुल से उड़ान भरी। अहम बात यह है कि भारतीय राजदूत Rudrendra Tandon भी अब भारत वापस लाए गए हैं। ये विमान भारत के जामनगर में लैंड हुआ। भारतीय वायुसेना का सी सत्रह विमान मंगलवार सुबह काबुल से रवाना हुआ था। इसमें भारतीय दूतावास के कर्मचारी, वहां मौजूद सुरक्षाकर्मी और कुछ भारतीय पत्रकारों को वापस लाया गया। काबुल एयरपोर्ट पर बीते दिन बिगड़े हालातों के बाद विमानों का संचालन बंद हो गया था, लेकिन अमेरिकी सेना द्वारा यहां पर हालात काबू में किए गए और अब विमानों का संचालन शुरू हुआ है। इसी के बाद भारतीय विमान भी यहां से उड़ान भर पाया। भारतीय वायुसेना के विमान की तस्वीर भी सामने आई, जिसमें सवार भारतीय नागरिकों को वापस लाया जा रहा है। भारतीय वायुसेना का विमान जामनगर पहुंच चुका है। दोपहर एक बजे तक गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पहुंचने की संभावना है। बता दें कि भारत सरकार द्वारा अफगानिस्तान के लिए अलग से हेल्प डेस्क का गठन किया गया। इसके अलावा भारत की कोशिश वहां पर फंसे अपने नागरिकों को भी बाहर निकालने की है। तो वहीं काबुल की एक फैक्ट्री में उत्तर प्रदेश के करीब डेढ़ दर्जन कर्मचारी फंसे हैं, जिन्होंने भारत सरकार से उन्हें बाहर निकालने की अपील की है। कर्मचारियों का कहना है कि कंपनी के मालिक ने उनके पासपोर्ट भी रख लिए हैं। गौरतलब है कि भारतीय गृह मंत्रालय ने अब वीजा के नियमों में कुछ ढील दी है। अफगानिस्तान से भारत आ रहे लोगों के लिए विशेष कैटेगरी बनाई गई है ताकि उन्हें वीजा लेने में किसी तरह की दिक्कत न आए।
अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा हो गया है, वहाँ तालिबान की सरकार बन गई है और वहाँ भारत के रहने वाले नागरिकों को सुरक्षित निकालने के लिए भारत सरकार ने सी सत्रह वायुसेना का एक विमान काबुल भेजा है, जहां से वो एक सौ बीस यात्रियों को लेकर आज गाजियाबाद डेढ़ बजे हिंडन एयरफोर्स पर उतरेगा। गाजियाबाद से Punjab Kesari टीवी के लिए संजय मित्तल की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।